तो फ्रेंड इधर का मौसम देखिए कैसा हो गई है पेंड भी हील रहा है हावा भी चल रहा है आप लोग देखिए हेलो फ्रेंड आप लोग कैसे हैं जहां तक लुमीदे कि आप लोग अच्छे होंगे और जहां भी होंगे आप लोग स्वस्त होंगे तो फ्रेंड आज कि और अभी तक दूप भी नहीं हुआ है आज मेरेों को इतना जल्दी कि मेरें कर डूटि जाना पर रहा है और मैं टोपी मही लगा लिह आğ breakdown कि ऑफ खाफी ठंडी है आज सबसे बड़ी बात है कि इतना जल्दी डूठी मैं मैं आज जल्दी ही सोया था क्योंकि साम को मैं जल्दी सोना पड़ गया था एक लड़की जो है वो दूसरे जगह नौखरी करती है यानि उसका ड्यूटी दूसरे जगह है यहां से 1200 किलो मीटर दूर रोलर की होस्पिटल में काम करती है डॉक्टर है तो आज वो लड़की आ रही है तो उसी को लेने के लिए चल रहा हूँ और आप लोग देख सकते हैं मैं बै कमरा करके दिखा देता हूँ देखिए गाड़ी ओड़ी कुछ नहीं दिखेगा इस समय तो फ्रेंट इस से मैं गाड़ी भी रोड़ पे नहीं दिखेगा क्योंकि मैं बहुत जल्दी ड्यूटी जा रहा हूँ इतने समय सब लोग सो रहा है और लड़की जब वह अहां से निकली थी तो भी वह मेरे को फोन कर दी थी क्योंकि वह लड़की को आने में एक घंटा 20-25 मिनट लगेगा तो मैं भी निकल गया हूँ अभी आधा घंटे का समय है उसी आधा घंटे के अंदर में मेरे को पहुचना भी है और टोपी लगाने जासे बहुत रहात है प्रेंडाज क्योंकि बहुत दिनों के बाद मैं टोपी में लगा जाए हूँ आज क्योंकि वह जैसे अपने गाह में कुछ सा पढ़ता है रोड पे बारिज जैसा हो जाता ह है सितल अरी गिरता है वह ऐसे यहां पर बुंदी बुंदी गीरा पूरा रोड गीला है बहुत ठंडी है और मेरे को लग रहा है सीचा पर भी आ रहा है जो बड़े-बड़े बुंदे जैसे बारिज जैसे होती है वह ऐसे देखिए इधर यह सम इसको बोलते है उस बुंद सलेसे बुद्ध गिरता है कोई जिससे मराई हो गया कर नांगा है और नहीं तो जैसे तो गाड़ी में अथन्द ही नहीं लगता है कि लेकिन फिर मेरे को दूर जाना है तो अपना सेप्टी रखना ज़लूरी है और जैसे लगता है ठंडा ज्यादा ही लग रहा है कुछ तो मैं एसी चालू कर दिया हूँ अभी गाड़ी में गरम एसी चालू कर दिया हूँ कि थोड़ा ठंड़क कम हो जाए यहां पर को यसा जल्द उतना नहीं गिरता है लेकिन ठंडी यहां पर चाप किराती है बरब जै जैसे चाहिए हो इसे मेरा डेली ड्यूटी फ्रेंड सुबह में मेरा राता था लेकिन यहां के टाइम से मेरा 6 बज़े ड्यूटी राता था और आज मेरे को 5 बज़े उठना पड़ा है यह लड़की के वज़े से क्या करेंगे यह जो लड़की यहां पर राती थी ना बहुत अच्छा राता था बहुत काफी अच्छी है यह लड़की यानि दिल के एदम साफ है और एदम यानि कोई फरकार का टेंसन नहीं राता थ है लड़की का जब से ड्यूटी ज्वाइन हो गया ना तो यह लड़की चली गई बहुत दूर और जिसे बातचीत करने का हर एक चीज के लिए लड़की बहुत अच्छी है यानि कोई टेंसन नहीं राता था कहीं पर भी जाना आना साथ में राती थी तो बहुत अच्छा लगता था यह लड़की जब से गई है वहाँ पे छे महीने बाद आ रहा है यह ड्यूटी से वापस क्योंकि छे महीने बाद उसको छुटी मिला है और हो सकता है मुंकिंग एक साल दो साल बात इधर ट्रांसफर करा ले लेकिन अभी तक क्योंकि इतना जल्दी ज्वाइनिं नहीं होता है इसके लिए प्रॉब्लम है और फ्रेंड इधर का यह सब से आखरी दवार है इसके बाद मेरे को दवार नहीं मिलेगा इस रोड का इधर देखिए इधर सब गाउं है क्योंकि अंधेरा में उतना दिख नहीं रहा है तो इसके आने से इसके लिए खुसी हो रहा है ना फ्रेंड क्योंकि इन लोगों से हम साथ यानि अभी साथवा साल रणिंग पर है यानि छे साल से हम इन लोगों के साथ में जुड़ा हो होता है न कोई हमेशा यानि साथ में घुमता हो साथ में रहता हो और और नहीं रहता है तो अच्छा नहीं लगता है तो छे साल हो गया छे साल से हम इन लोगों के साथ में हमेशा घुमना रहना सब है तो अभी इसके लिए बहुत दिनों बाद आ रही है तो खुसी तो मिलेगा ही न, आच्छा लगेगा ही, किसी को भी आच्छा लगेगा क्योंकि उसकी मा भी बहुत खुस है, जो मेडम है क्योंकि एकी साथ में आगे पीछे ये दो लोग को नोकरी मिली लड़के को भी और एक छोटी वाली लड़की को भी अभी जो दूसरे नमबर वाली लड़की है और नोकरी के लिए अभी ओ ट्रेनिंग में है यानि अभी उसको नोकरी नहीं किलिए drug हुए अभी training में है वो भी घर पर नहीं हो भी बाहर गई है तो लड़का जो है आर्मी में हो गया है जो हो गए डॉक्टछर अभी दूसरे नंबर वाली बाकी है बड़ी जो लड़की है वो teacher हो गई तो teacher वो लड़की दो साल पाले ही हो गई इसके सब पांच लड़के हैं यानि तीन लड़की भी है तीन में से दूसरे नमबर वाली अभी नोकरी नहीं कर दें छोटी वाली कर रहे है तो चोटी वाली अभी हो एक हपता पाले हो गयी है यहां से इसके निचे से ही गाड़ी गजरेगी और एक छीध दिखा दो फ्रेंटय यहां का जो है न यह सब पेट्रोल डीजल नहीं पर मिटी का तेल यह सब यहां से पैदा होता है यानि यहां पे यहां पे इसकी ख़दान है यानि यह जो है न यहां पे पेट्रोल भी होता है डीजल सौब चीज़ यहां पे यहां पे कुवा है तो यहीं से पूरा सीटी में यहां पेट्रोल जो भी सप्लाई करना है करते हैं और बहुत काफी यहां पेट्रोल सौधी में बहुत काफी पैदवार होता है इसके लिए यहां पेट्रोल जो है न दो रूपिये 25 पैसा लीटर है क्योंकि इन लोग के हैं यहीं चीज पैदा ही होता है खजूर और पेट्रोल जैतुन तिन चीज ज़्यादा होता है और डीजल यहां पे 35 पैसा लीटर है एक लीटर का 35 पैसा है डीजल का और पेट्रोल दो रूपिये 25 पैसा और यहां का पेट्रोल बहुत ही अच्छा मिलता है तो यहां पे फिराल में बहुत सचता है पेट्रोल अपने आई इंडिया में मेरे को लगता है सो रूपिये के लमसम हो गाई लेकिन यहां पे यहीं पे होता है इसके लिए यहां पे सचता है फिर भी यहाँ के आदमी लोग को महेंगा लगता है बोलते हैं 2.25 प्रेसा हो गया है लेकिन एक चीज है जो चीज जहाँ पे जितना ही सस्तार आता है ना वहाँ के पबलीक को लगता है बहुत महेंगा है अपने इंडिया में भी ऐसे ही होता है सस्ता रहेगा तो आदमी बोलते हैं यह इतना महेंगा हो गया है यहां पर भी ऐसे ही बोलते हैं कि इतना महेंगा हो गया है लेकिन हम लोग कहिसाब से यहां पर बहुत सस्ता है यह नई तो जितना इन लोग घूमती है ना इन लोग की जो नस आदमी गामें बोलता है न लोग की जब ज्यादा पैसा लगता तो फिर इस से हो जाता इन लोग उतना घूमते नहीं यह बहुत काफी इस लोग घूमते हैं और देखिए वहीं पे गाड़ी जाने वाली है जितने ये सब जा रही है अभी इधर मेन रोड पर हाईवे पर गाड़ी जा भी रही है और देखिए पूरा अंधेरा है इधर कुछ नहीं है मजरा उजरा का खेती होता है मेरी गाड़ी चल रही है फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं तो फ्रेंड यहां से जो है यही यहां से मेरे को सीधा नहीं जाना है यहां से मेरे को राइट साइड हो जाना है यहां से नीचे उधर रोड जाता है अब देख सकते हैं और हम अभी आगे उपर को देखिए बादल कैसा लगा है अब सुबह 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 जैसे लग रहा है अउजाला हो रहा है लेकिन बादल भी बहुत अच्छा लगा है और इधर तो लाइट भी नहीं है यह वाले कि आगे हैं बिल्कुल नहीं देख में लड़की फोन की थी बोल लेए मैं पांच मिनट में पहुंचने वाला हूं मैं बोला आत्में भी पहुंचने वाला हूं तो अब हम अपने मंजिल पर आ गए हैं फ्रेंड आप लोग को मैं बैए केमरा करके दिखाता हूं देखिए मैं इसके अंदर एंट्री कर रहा हूं तो अब हम इसके अंदर घुस गए हैं आप लोग देख सकते हैं हुआ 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 है तो फ्रेंड अब मिदर आ गए हैं लेकिन अभी तक मेरे को फार्किंग अगरा मिला नहीं है क्योंकि खाली ही नहीं है बहुत भारा हुआ है गाड़ी से और अभी तक लड़की भी नहीं आई है और पार्किंग भी नहीं मिल रहा है देखते हैं आगे चल के फिर से तो फ्रेंड इधर का मौसम देखिए कैसा होगी है पेड़ भी हील रहा हावा भी चल रहा है आप लोग देखिए लेकिन यहां पेड़ अगरा बहुत अच्छा है यह सब सो के लिए लोग लगाए हैं तो फ्रेंड आज बहुत कापी ठंडी है हम बाहर नहीं जाएंगे अरपोर्ट के अंदर हम गाड़ी में भी बैठेंगे और मैं आ गया हूं और पारकिंग भी नहीं मिला है आज क्योंकि पहले से गाड़ी सब इतनी खड़ी है पारकिंग ही नहीं मिला नो पारकिंग में लगा के खड़ा हूं क्या करूं गाड़ी में भी बैठा रहूंगा और ठंडी बहुत ज्यादा है और अभी तक प्लाइट भी मेरे कुछ लगता नहीं है कि आई है आई होई नहीं है अभी आने वाली ही होगी और यह देखिए यहां का एयरपोर्ट के अंदर का क्योंकि आई होती तो जहां जीज़ा इधर दिखती में इधर बाहर साइट से दिखता है मैं उधरी हूं लेकिन अभी आई नहीं है पेक यह फ्रेंड ओ लड़की है और मेरे को ढूड़ते ढूड़ते आगे गई देखि योज आ रही है कि फ्रेंड अभी हम चलेंगे लड़की आ गई है उसने फोन किया था बोले मैं दरवजे पर खड़ा हूं गेट पर मैं ठीक है मैं आ रहा हूं तो फ्रेंड मैं वीडियो को यहीं पेइंट करूंगा और मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बा बायबखे बायबखे थीडूबगा विर बायबखे वाली करूंगा।